वेलकम टू गैस माई नीव वीडियो तो गैस आज मेरे पास ओपोगा F37 फोन आया हुआ है जिसमें प्रॉब्लम है गैस इसे जैसे ओन करते हैं ये ओन होता है फिर थोड़े टाइम तलग ये लोगों पर रुखता है वापस ये देख सकते हैं ये अभी switch off हो जाएगा तो देख सकते हैं गैस ये switch off हो गया है फिर से मैं इसे on करने की कोशिश करता हूँ फिर ये phone on होगा फिर थोड़ टाइम तो लग ये logo पर रुखेगा फिर वापस ये switch off हो जाएगा तो देख सकते हैं guys ये कभी कभी on भी हो जाता है तो जैसे इसमें calling आता है या हम YouTube पर जाते हैं तो ये phone switch off हो जाता है तो यहाँ पर ये phone switch off हो गया और guys जैसे इसमें charging प्लकिंग करते हैं ये charging यहाँ पर so करता है डिस्पले हमारे और जैसे हम phone को वापस on करते हैं तो ये phone जो है पूरी तरीके से on होगा और on होने के guys यहाँ पर ना ये switch off होगा ना यहाँ पर कोई problem आएगा जैसी guys इसमें से charging रिमू करेंगे ये automatic switch off हो जाएगा तो देख सकते guys ये पूरी तरीके से on हो गया है अभी जैसी मैं इसमें से charging को रिमू करूंगा और इसे lock वगयरा खोलूंगा और ये इसमें calling वगयरा करने जाओंगा तो ये phone आटोमेटिक switch off हो जाएगा तो देख सकते guys यहाँ पर ये phone switch off हो गया है तो ऐसे phone को किस तरह ठीक करना है चलो आज इस YouTube मैं आप लोग को बदाता हूं तो पहले guys इसका sim tray बाहर निकाल लेते हैं और बाहर निकालके guys इस phone को open कर लेते हैं इसको open करने के लिए guys यहाँ से जो आपको हलका सा प्रेज करना है पीछे की तरफ जो हमारा पीछे का पैनल होता है ये automatic remove हो जाता है तो देख सकते guys इसे मैं किस तरह open कर रहा हूं Oppo का F37 phone है तो guys यहाँ से जो है इसे हलकालका सा प्रेज करना है और प्रेज करने के लाद चारो तरफ से आपको हलकालका सा प्रेज कर देना है और ये phone automatic पीछे का पैनल open हो जाएगा तो यहाँ पर जो guys problem है यह problem actually जो है यहाँ पर हमारे जो है इस battery का problem होता है तो यहाँ पर guys मैं इस phone को battery replacement नहीं करूंगा यही battery को वापस बना देता हूं और किस तरह बनाना है मैं आप लोगों को बता देता हूं तो पहले guys यहाँ से जो हमारे battery को इस trip को रिमू करना होगा तो यहाँ से दो इस खुरू को खोल लेते हैं और इसका यह जो पत्रा है supporting के लिए लगरता है इसे रिमू कर लेते हैं और यह battery को guys हम पहले open करके बाहर निकाल लेते हैं और बाहर निकाल के वापस आपको चेक करके बताते हैं किस में क्या problem है तो यहाँ पे जो guys इस battery को पहले बाहर निकाल लेते हैं तो यहाँ पे जो यह green करके आपको battery को उपर थैली नजर आता रहेगा आपको इसे पकड़ के अच्छी तरह से खीचना होगा और खीचने के बाद guys यह जो battery है यहाँ से बाहर आ जाएगा तो देख सकते है guys यहाँ पे थोड़ी सी battery तेड़ी हो जाती है लेकिन इससे कोई दिक्कत नहीं है आपको कोई डरना नहीं है वापस से इसे सही कर देना है और यह अपने जगर पे वापस जाके बैढ़ जाता है तो यहाँ पे जो guys इसका problem है जो phone हमारा automatic switch off हो जा रहा है तो यह problem को किस तरह solve करते हैं इस video बताता हूं मैं आप लोग को तो यहाँ पे guys जो हमारी यह थैली है इसको cutting कर लेते हैं और cutting करके guys इसमें जो problem है एक डाइवेड लगा होता है जिसका नाम है CLK तो वो guys डाइवेड को जो है हमें एक दूसरे से attach कर देना ह है तो यहाँ पर guys इस thailu को open कर लेते हैं और open करके guys आप लोग को दिखाते हैं कि यहाँ पर जो यह CLK का daइवेड है इसे किस तरह आपको remove कर भी सकते हैं या तू आपसे this ku confronting देते हैं तो यहाँ पर जो guys मैं इसे ठाईली को cutting कर लेते हैं और ठाईली कटिंग करके गाइस आपको दिखाता हूँ यह सीलके का जो डाइवर्ड है यहां पर है तो इसे अच्छी तरह से आपको कटिंग कर लेना है और कटिंग करके गाइस जो यह पीवी सी थैली है इसे हलके हाँ से आपको निकाल देना है यहां से तो यहां से हलके देख सकते मैं इसे कटि CLK करके registered नजर आता रहेगा तो देख सकते हैं यह जो है यहाँ पर लगा हुआ है black color का है यह register के jest बाजू में होता है तो guys इसे जो है आपको remove करके इसे sorting कर देना है तो यहाँ पर guys मैं इसे remove नहीं करूँगा और इसको यहीं पर sorting कर दूँगा तो इसके दोनों तरफ आपको हलका हलका सा scratch कर देना है क्योंकि guys यह जो battery होता है पुराने इसमें glue लगा होता है तो glue लगने कारण guys यहाँ पर solidigung करने में काफी दिक्कत होती है तो यहाँ पर जो है मैं हलका हलका सा scratch कर दूँगा और यहाँ जो है दोनों तरफ पेश्ट लगा के जमपर वायर से आपको अच्छी तरह से जमपर कर देना है तो देख सकते हैं किस तरह इसे जमपर करना है मैं आप लोग को इस वीडियो में बता देता हूँ जो इसका दोनों तरफ का जो हमारा डाइवर्ट का छेड़ा है इसे अच्छी तरह से आपको अच्छी तरह से सोल्डर वायर को सोल्डिंंग कर लेना है पहले तो क्लीन करने बाएवर्ट तो उसके बाद इस इसों लगाने में यहाँ पे जमपर माने में अपको कोई दिक्कत नहीं होगी तो यहाँ पे देख सकते हैं गैस मैं इसे किस तरह जमपर मार रहा हूं और जो गईस इसमें प्रॉबलम है इसे ओन करते हैं ये आटो मिटक सूइच अफ हो जाता है ये प्रॉबलम 100% सॉल्फ हो जाएगा क्यूंकि यहाँ पर गईस जो इसका CLK डैवड होता है वह खराब हो जाता है जिसके कारण ये फो हलका सा दोनों तरफ इसे paste लगा देना है CLK के पास और आपको दोनों तरफ इसे अच्छी तरह से soldering कर देना है तो यहां पर गाईस मैं किस तरह soldering कर रहा हूं आप लोग देख सकते हैं इस वीडियो में तो यहां पर गाईस इसे CLK के पास से दोनों तरफ आपको हल्के ःते हां से अबहरें और और सउल्ड़ काफा औरहें सिल्डेश के फाइवर जया था सीड़ होगाई तो यह मैंने कर दिया कि मैंने कुछ निच भूरे हैं Warszawa कारें ने ही ङुर्भ है सबस्क्षेक जंपर मारना है तो देख सकते गाइस यह जो CLK का है यह दोनों तरफ मैंने यहाँ पर जो है इसे अच्छी तरह से जंपर मार दिया है वापस से जिस तरह इसे आपने ओपन किया था उसी सरी का आपको सेम इसे वापस फिटिंग कर देना है और गाइस देखना है कि जो हमारा यह बैटरी का इस्ट्री पर यह कहीं पर ग्राउंड से टेच ना होए जिसके करण गाइस यह हमारा बैटरी खराब हो जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं इसे वापस उसी सरीके से से सेम टू सेम बैठा दिया है और गाइस यहाँ पर जो हलका सा इसे मैं टेप मार हूँ जिससे यह मजबूती रहेगा यहाँ पर और गाइस यह जो हमारा प्रॉब्लम था यह ओन होते ही स्विच आफ हो जाता था यह प्रॉब्लम हंडेट परसेंट सॉल्फ हो जाएगा तो यहाँ पर यह बैटरी हमारी कंप्लेट हो गई है अभी गाइस मैं इस फोन में इसे फिटिंग कर लेता हूँ और फिटिंग करके आप लोगो चेक करके दिखा देता हूँ यह जो प्रॉब्लम था हमारा जो जैसी ओन करते थे और यह फोन स्विच आफ हो जाता था यह 100% ओन होने लगेगा इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा तो गाइस इस तरह जो है ज तो यहां पर गाइस मैंने CLQ को खाली सॉर्टिंग कर दिया है और यह जो हमारा प्रॉब्लम था बंद होने का यह 100% सॉल्फ हो जाएगा आप कोई भी मूबाइल में यह से प्रॉब्लम हो तो उसे इजी ट्रिक से आप सॉल्फ कर सकते तो देख सकते गाइस यह फोन मेरा ओ यह फोन हो चुका है नहीं तो पहले गाइस यह फोन जैसे हम अन करते थे अन तो हो जबता लेकिन यह तुरन सुछ आफ हो जाता था तो यहां पर देख सकते गाइस इसके सारे की वगरा काम कर रहे हैं इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इस तरह गाइस जो है आप कोई प्रॉब्लम के फोन आते हैं तो आप इस तरह आप फोन को ठीक करें तो यहां पर जो गाइस इस फोन में जो है कस्टमर का कहना था कि इसका चार्जिंग पिन भी मेरे चार्जर से नहीं चार्ज हो रहा है लेकिन गाइस यह जो हमारे पास से जो चार्जर था हमने इसमें प्लकिंग किया कोई-कोई चार्जर इसमें नहीं पकड़ रहा था और पहले यह phone switch off हो जाता था जिसके खरण यह CL के register खराब था तो यह CL के register को मैंने आपस में sorting कर दिया है तो यहाँ पर जैसे मैंने SIM card लगाया है तो यह restart मांग रहा है क्योंकि old phone जो पो के होते हैं जिसे इसमें SIM card प्लकिंग करते थे तो guys यह restart होता था तो यहाँ पर guys यह वापस मैं इसे restart करके on करके देख लेकता हूँ देख सकते guys यह पूरी तरीके से on orize में कोई दिक्कत नहीं है तो इस तरह guys ऐसे phone के जो problem होते हैं आप इस तरह solve कर सकते हैं तो यहाँ पर guys हमारा phone पूरी तरीके से okay चला इसमें कोई दिक्कत नहीं जो पहले यह switch off हो जाता था यह problem 100% solve हो गया है अभी तो guys अभी मैं आप लोगों को YouTube पे भी चालू करके दिखा देता हूँ यहाँ पर guys मैंने YouTube को सारे चेक कर लिया यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं यह phone मेरा पूरी तरीके से okay हो गया है तो guys अभी जो है मैं इसमें इसका जो charging pin खराब है इसे भी कर देते हैं रिप्लेस्मेंट तो guys यहाँ पर जो है हमारे charging का जहाँ पर support charging connector लगा हुआ है वहाँ पर इसे open कर लेते हैं और open करने के बाद guys इसे जो है इसका जो charging pin किस तरह रिप्लेस्मेंट करना है मैं आप लोग को इस वीडियो में भी बता देता हूँ क्योंकि guys यह जो charging pin होता है यह हमारा इक strip पर लगा हुआ था जिसे chain करने में काफी problem होती है तो यहाँ पर guys इस problem को भी मैं दूर कर देता हूँ कि इस तरह इसे replacement करना है आप लोग को बता दे देता हूँ तो यहाँ पर guys मैं इसके सारे screw अगरा खोल लेता हूँ और खोलने के बाद guys आप लोग को चेक करके दिखा देता हूँ इसका जो charging pin ने यह काफी इसमें monster भी लगा है water damage भी हुआ है यह काफी पुराना है तो जिसके कारड़ यह phone में कोई कोई charger पकड़ रहा है तो इसे replacement कर देते हैं क्योंकि guys यहाँ पर जो charging pin ने इसमें कोई भी charger लगाने के बाद इसे charge होना चाहिए लेकिन यह charge नहीं हो रहा है तो देख सकते guys यह charging pin हमारा लगा हुआ यह strip पे लगा हुआ है तो जिसके कारण guys कभी कभी हमारा strip यहाँ से तूड जाता है तो जिसके कारण मुझे jumper मारके यह charging pin को बठाना पड़ता है तो यहाँ पर guys आपको एक हलका सा पत्तरा ले लेना है और उस charging pin के पास हलका सा यहाँ पर लगा देना है और लगाने के बाद guys आपको चारो तरब जो हमारा charging connector होता है वहाँ पर आपको paste लगा देना है और paste लगा कि guys इसे blur से कैसे easy trick से निकालना है मैं आप लोगों को बता देता हूं तो यहाँ पर guys देख सकते हैं मैं इसे चारो तरब जो है इसमें paste लगा दिया हूं और paste लगाने आपको बता देता हूं इसे काफी easy trick होता है इसे निकालने में काफी दिक्कते होती है तो वह उस problem को भी मैं easily solve कर करके दिखा देता हूं तो यहाँ पे गायिस जो है आपको ब्लोऊर से जे एक तरफ से हलका सा हेडिंग करना है तो यहाँ पे ठोड़ा सा दिक्कत हो रही है तो यह फून को मैं पल्टी कर लेता हूं पल्टी करके गायीसि-से इजली किस तरह निकालना है मैं आ और आपके जो नीचे की बोडी होई ही, वो गल जाएगी कू ballage, लुख यह वह काफ़ी heat होता है तो देख सकते गर इस आपके awal pig day इस तिरदीन देना है और अपने इस South City आपको air रखना है ज्यादा इस आप यहाँ नहीं रखना है ब्लोर से इस तरह इसे हीडिंग देना है और अपने इसाप से आपको एयर रखना है ज्यादा यहां पर नहीं रखना है और यहां पर इसे आपको अपने इसाप से हीड करना है कि जहां पर कोई दिक्कत ना होए तो देख सकते हैं यहां पर मैंने किस तरह इसे हीड कर रहा हू और यह इजली ट्रिक से यह आटोमेटिक देख सकते हैं निकल गया है चार्जिंग पिन हमारा तो इस तरह गाईस इसके चार्जिंग पिन को रिमू करते हैं और यहां पर गाईस मैंने इस चार्जिंग पिन को ब्लोर से किस तरह रिमू किया और गाईस यहां पर कोई प्रॉब्लम नहीं एक दम इजी ट्रिक से निकल चुका है अभी जो गाईस इसे अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है क्लीन आप सोल्डर से भी कर सकते हैं या तो क्लीन हो जाएगा आपको यहां पर कोई दिक्कत नहीं होएगी। यह जो था यहां वाए के यहां पर रही हो देज करने के लए चार्जिक का मीशन जो देख से बाइश हो बीज्डर से अच्छी तरह से बाते होग माई इस दाटो से गल्यू-दार के लिए है तो से से hetatDude ॡषण जो यहां इससे क्लीन कर दिया, क्लीन रहा ज़ जो रहा है करने के बाद जो जो हमारा पीछे के पाँच पॉइंट होते हैं उसे बिलेट से हलका सा इसक्रेच कर देना है और पेश्ट लगा कि उसे भी अच्छी तरह से आपको वो कि सोल्डिंग कर देना है और आपको प्रॉब्लम है यहां पे गईच आपको ब्लोर का इस्तेमाल करेंगे तो गईच जो हमरा चार्जिंग पी नया वाला ये जल जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं इसे अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लिया हूँ और सोल्डिंग करने के बाद जो इसके पीछे के 5 पॉइंट है इसे भी आपको अच्छी तरह से सोल्डिंग कर देना है तो जिसके करण गाईस इसे बैठाने में कोई दिक्कत नहीं होईगी तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं इसे किस तरह सोल्डिंग कर रहा हूं कभी वी आप लोग कोई भी चार्जी चेंड करते हैं तो उसके पीछे की तरफ आपको अच्छी तरह से सोल्डिंग कर देना है यहाँ पेस्ट लगा दिया है आपको एकदम अटेच पे बठा के वापस उसे बॉड़ी में बठा देना और पीछे की तरब आपके दो जो खाचे नजर आएंगे वह खाचे को आपको पहले सोल्डिंग कर देना है तो यहां पर देख सकते हैं इसे मैंने खाचे पे बठा के इसे माच पॉइंट होते हैं चार्जिंग करनेटर के उसे सोल्डिंग करना ना भूले नहीं तो जिसके कारण गाइस यहां पर लूज मोसन होएगा और हमारा फोन जो है चार्जिंग नहीं होएगा तो यहां पर पीछे के जो दो पॉइंट है उसे अच्छी तरह से आपको सोल् तो यहां पर हमारा charging pin complete बैड़ गया है इसमें कोई दिक्कत नहीं हुआ और इस तरह ओपो का F37 के charging pin को replacement करते हैं तो यहां पर हलका सा इसे clean कर लेते हैं और clean करके guys आप लोग को fitting करके चेक करके दिखा देता हो जो यह problem था हमारा charging का भी यह भी problem solve हो गया है तो यहां पर अच्छी तरह से आपको clean कर देना है क्योंकि यह phone काफी old है जो जिसके कारण guys यहां पर काफी गंदगी होती है जी तो हमारा speaker में आवाज कम आता है यह भी problem आपका solve हो जाएगा अगर आप अच्छी तरह इस speaker के पास सफा कर देंगे तो यहां पर जो guys में इसके सारे screw लगा लेता हूँ और screw लगा के guys आप लोगों चेक करके दिखा देता हूँ इसमें जो problem था हमारा phone यहां पर charging नहीं हो रहा था तो वो भी problem एकदम solve हो जाएगा तो इस तरह guys जो है उपको के F37 का जो problem था हमारा इसमें जो battery का problem था phone on होते ही switch off हो जाएदा था यह भी problem मारा यहां पर solve हो गया है और यहां पर guys मैंने इस charging pin को किस तरह replacement करना है आपको इस video में भी बता दिया हूँ एकदम एजी trick से इसे replacement करते हैं तो यहां पर guys मैंने charging pin को change कर दिया और यह देख सकते हैं हमारा phone charge हो रहा है इसमें कोई problem नहीं है और जो भी problem था guys इसमें सारे problem अभी solve हो चुके हैं तो मैं इसे भी on करके भी आप लोगों को दिखा देता हूँ यह phone जो है guys यहां पर जो हमें इसे charging रिमू कर देता हूँ और रिमू करके इसे ओपस on करके आप लोगों को दिखा देता हूँ यह जो हमारा problem था charging pin का भी यह भी problem 100% solve हो गए इस तरह guys almost कोई भी android phone हो आप इस तरह इसका charging pin भी replacement कर सकते हैं तो guys यहाँ फे phone हमारा पूरी तरीके से work कर रहा है इसमें कोई problem नहीं है तो guys अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो देख सकते guys यह phone में मैंने charging plugging कर दिया है और यह phone अब चार्ज होने लगा है इसमें कोई problem नहीं है और यहाँ पर जो guys पहले हमारा phone switch हो रहा था यह भी problem solve हो चुका है तो इस तरह guys almost कोई भी phone हो आप इस तरह repair कर सकते हैं तो guys वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक कर देना चैनल को subscribe कर देना